सश्रेकाल नमस्कार सार्यानू चेतन भारत लर्निंग देविच तो हड़ा स्वागत है अज जब आप पढ़न जा रहे हैं हिस्ट्री ओफ सिखिजम सब तो पहला ता सिख किसनू कैंदे ने सिख होंदा है अलरनर अडिसाइपल जो अपने गुरु तो सिख दा है उसनू सिख दा नाम दिता जानदा है ता सिख तरम देविच जो शिरिक गुरु गुरन्थ साहिब आते दसाँ गुरुंदаже जो सिख्यामा हन जो टीचिंग्स हन जो इनसान उन्ना खुए पोरलो कर दा नाम जपना मतलब हर टाइम अपने प्रबुदा सिमरन कर दे रहना चाहे दुख होवे चाहे सुख होवे अपने प्रबुनों शुकराना अपने प्रबुदा जो है शुकर कर दे रहना किर्थ करना मतलब सच दी कमाई करनी, अपनी मेनत दी कमाई करनी, अते वंड के छकना, जो भी तो हादी मेनत दी कमाई है, उसनु दूसरेयां देविच भी वंडना, if you have something to eat, तो you should share it with everyone, ता इहे तिन जो है टेनेट्स दिते होएं हन सिखतरम देविच, अते पंज विकार, जिनना तो बचन लई कहा गया है, काम, क्रोध, लोब, मो, अते हंकार, राइट, ता उस तो बाद खालसा सिखानू, शिरीगुरु गोबिन सिंग जी ने पंज कक्के दिते सन, क इस कड़ा, कंगा, कछेरा, अते, किरपान, इसनो अपना शिरीगुरु गोबिन सिंग जी बारे जदो पढ़ांगे, ता उसनो उस देविच अपना इसनो डिटेल देविच करांगे, ता इस तो बाद है सिखतरम दा उरिजन किस तरह होया, मेडिवल टाइम्स देविच, ज जो लोग रहा रहे सन ONA DE نाल मुसलमाना दे, विचार वट अंदरा शुरु होया, एंट एक्स्चेंज आफ आइडिएज होया, ता उसतो उस दे नाल की होया, कुछ रिफॉर्म्स इसलाम तरम दे विच आए, अधे कुछ रिफॉर्म्स हिंु तरम दे विच आए, हिंदु संत तुका राम, संत नाम देव, मीरा बाई, वलबाचार्या, श्री चैतन्या, शेक फरीद, आदी जो हन इन डिविच आजन दे हन, रामानंद, ठीक है, इस तो बाद एहे सारे संत जो सन, इक ही प्रभु दी गल कर दे सन, इक परमात्मा जो है गुनगान कर दे सन, इन नू प परमात्मा दे नाल, मनुख दा, जो मन दा रिष्टा है, उस देविच विश्वास रख दे सन, मूर्ति पुझा नू नहीं मन दे सन, तार में करम कांडा नू अंध विश्वास सान देविच एना दा कोई मतलब, इन उसनू है तरजीन नहीं दे सन, इसे टाइम दे दूरान जो है सिखिजम दा उदे होया, अते सिख तरम दे जो मोड़ी सन, शिरी गुरु नानक देव जी, शिरी गुरु नानक देव जी दो दी जो फिलोसोफी सी, ओ इनना सारे स्पक्ति एते सूफी मूवमेंट्स दे जो आगो सन, उनना दे नाल बहुत हाद तक मिल दी जुलदी शिरी गुरु नानक देव जी जिस तरह आपा जान दे हैं कि इक ही परमात्मा देविच विश्वास रख दे सन, उनना दा मूर्ती पूजा देविच कोई विश्वास नहीं सी, अते उनना ने उस टाइम ते प्रचलित, जो लोकान देविच वैंपरम, अते करम कांड उस ट अते दा संदेश देता, उनना ने उच नीच दे फरक नू हमेशा मिटाउना चाहिया, शिरी गुरु नानक देव जी दे दो मित्तर सन, पाई बाला जी अते पाई मर्दाना, जो की असी जान दे ही हैं, पाई बाला जी हिंदू तरम नाल सबंद रख दे सन, अते पाई इस तरह हो मतलब जो तरम जो पेदपाव है, उसनू नई मन दे सन, शिरी गुरु नानक देव जी ता हुन अपा पहली पात्षाही शिरी गुरु नानक देव जी दे बारे पढ़न लगे यां, शिरी गुरु नानक देव जी दा जनम 15 अप्रेल 1429 इस्वी नू राय पोए तलवंडी जिसनू की ननकाना साहिब आज कल केहा जान्दा है, जो की हुन पाकिस्तान देविच है, विखे होया, आप जी दे पिता जी महता कालू जी याते माता जी दा नाम तृपता देवी सी, आप जी दे एक वड़े पैंड सान, बेबे नानकी, जिनना दे बारे तुस चौन दे सन, ता बचपन तो ही शिरी गुरु नानक देव जी दा फिलोसोफिकल एंड स्पिरिच्वल बेंट अफ माइंड रहा सी, वह हमेशा ही रब दे उस्तत देविच लगे रंदे सन, कुछ ना कुछ मतलब सोच दे रंदे सन, ता इस तो जो है, एहे देखके आप जी है, ता गुपाल पांदा जी हैरान रह जान दे हन, एक छोटे जहे बच्चे दे मुहों यह अजीहा मतलब सवाल पुछ के, ता पांदा जी कहन दे हन की इकल्ले अखर दाता कोई अर्थ नहीं, ता शिरी गुरु नानक देव जी खड़े हो जान दे हन की जिन्ना अखरान द वस्दा है, हर अखर दे विच परमात्मा वस्दा है, ता एहे सब, इस कटना दे बारे, जो दो उनना दे, पिता जी इनू पता लगदा है, ता हो बहुत परेशान हों दे हन, ता हमेशा ही लोकां दे मोहों अपने पुत्तर दे बारे अजे हिया गल्ला सुनके, श्री गुर नानक देवजी थी मेररिज कर्वादिती जहां दी है, श्री गुरु नानक देवजी दा व्या दा बिबी सूलखनी जी दे नाल, उनना दा व्याँ हों दा ये दो पुत्तर हों दे हन, बाबा शिरी चंद अल बाबा लखमी चंद, ठीक है ता इस तो बाद आपकर दीया है, सुल्तानपुर लोदी फेज, शिरी गुरु नानक देव जी नू, शिरी गुरु नानक देव जी दी बड़ी पैन बेबे नान की, अते उना ने पती, अपने नाल उना नू सुल्तानपुर लोदी विखे ले जान्दे हन, अते इथे दौलत खान लोदी दे, मोदी खाने आप जी दी जो है नौकरी लगवा दिती जंदी है राइट एक मोद्धी खाना हुंदा है ता श्री गुरु नानक देव जी अपनिया एथे सर्विसेज नो बहुत ही अच्छे तरह मतलब दिन दे है ता आप जी दे जो मालिक हुंद है मोद्धी खाने दाओ बहुत ही मतलब आप जी तो बहुत खुश हुंदा है तरह इस टाइम दी जो प्रचली थे है 13-13 वाली कटना बहुत मशूर है कि गुरु जी अनाज तोलड़े हुए 13-13 करके सारा अनाज तोलड़े रंदे सन इस तो पावे कि मतलब शीरी गुरु नानक देव जी अपने कम दे टाइम दे अपने परमातमा दा नाम जपदे रेंदे सन्थ, ता सुतानपूर लोधी रेंदे होए ही आप एक बार वेई नदी दे विच जो है इशनान करन जान देने, ता तिन दिन वापिस नहीं हो दे, इसे कटना नो उनना दी इनलाइटनमेंट देनाल जो है जोड़ा जान दा है, ज ना मुसल्मान, ता इस तो बाद गुरुजी अपनियां मिश्नरी आक्टिविटीज नू स्टार्ट कर देन दे हन, मिश्नरी आक्टिविटीज वस्ते जो मतलब बोहत लंबियां यात्रामा कर दे हन, जिनना नू चार उदासियां दान नाम दिता गया है, चारे दिशामा द विच चार उननाने उदासियां कितियां सन राइट बहुत दूर दूर तक उननाने ओह गए सन ठीक है जिमी रामेश्वरम हरिद्वार जगनाथ पूरी श्री लंका गया कैलाश मक्का मदीना बगदाद ठीक है ता हर एक उदासी तो बाद उह पंजाब वापिस आ जान दे सन एक वार जदो हूँ अपनी उदासी तो वापिस आ रहे हुंदे है ता उस टाइम जो है बाबर ने जो कि बाद विच मुगल वंशदा संस्थापना करदा है ठीक है बाबर उस टाइम उसने इन्वेड किता होया हुंदा है ता हो श्री गुरु नानक देव जी यते पाई मर संदना आनों गिरफथार कर लें nuevos entrants पर् शेती हिए उसादपूर विख्योंना नों गिरफथार कर लेंनों पर्चेती हि उन्हाना जो है चऩ दित आ जाता है ठीक है अपनी अदासी तो बाद गुरु जी एक विलेज वसोंदे ने एक पिंड वसोंदे हन करतारपुर अते एथे करतारपुर विखे उन्ना दे बहुत सारे अन्याई बन जान दे हन बहुत सारे उन्ना दे चेले बन जान दे हन गुरुजी एथे लंगर प्रथादी शुरुआत कर दे हन लंगरप्रथा ठीक है? लंगरप्रथा देवेच, मतलब हर तरम हर जाती दे बंदे नू हर जाती दे इंसान नू इकठे बैठके पोर्जन करना होंडा सिग enrolled के उनना देविच उच नीच दी जो पाबना है उखतम होवे, आठे आपसी प्रेम आठे सदपाबना उनना देवि बहुत तरजी दिन दे हन राइट इस तो बाद जन्दा है कि एथे उन्हा दी बहुत सारे disciples जो है बन दे हन आते 7 सेप्टेंबर फंदरासो उन्ताली इस्वी दे विच अमरी तवेले दे टाइम ते अमरी तवेला अर्ली मॉर्निंग आर्स नों अमरी तवेला केहा जन्दा है एहे समा शिरी गुरु नानक देव जी नों बहुत ही अच्छा लगदा सी बहुत ही प्यारा लगदा सी ता इसे टाइम दे दे जोती जोत समौन दे हन अते इस तो पहला आप अपने एक डिसाइपल पाई लेहना जीनू जो है गद्दी दा वारिस थाप दे हन राइट एथे उनलब गौर करन वाली गल्ले कि आपने दो हाँ पुत्रान दे विचों हो किसे नों भी गद्दी नहीं दिन दे सगों आपने एक डिसाइपल नों गद्दी दा वारिस थाप दे हन जिसनू कि यो ह जादा मतलब काबिल समझ दे हन, गुरु गद्धी दे, राइट, शिरी गुरु नानक देव जी दे हन, जो रचनावा हन, जप जी साहब, अकाल उस्तत, अते आसा दिवार, बारा मा, ठीक है, और सिद्ध गोष्ट, ओंकार, ये सब जो है, शिरी गुरु गुरंथ साहिब दे इब्राहीम लोदी, बाबर अते हुमायू, ठीक है, ता इस तो आपा देखो, लास्ट क्लास दे बीच पड़या सी कि, इब्राहीम लोदी दे नाल बाबर दा जो है, पानी पत दी, पहली लड़ाई हुन दी है, तो उस्तो बाद मुगल वंश जो है, शुरू हो जान दा है, कि बाबर अते हुमायू, जो हन, इस्तो बाद आये सन, नेक्स्ट हन, शिरिगुरू अंगद देवजी, शिरिगुरू अंगद देवजी नू, शिरिगुरू नानक देवजी आपना ही अंग दस दे हन, अते उन्नानू अंगद दा नाम दिन दे हन, शिरिगुरू अंगद जी दा जनम राए मतेदी सराए विखे होया, जोकि मुक्ठसर डिस्ट्रिक देविच है, आप जी ने गुर्मुखी स्क्रिप्ट दित्ती सी, गुर्मुखी मतलब गुरू प्लस मुखी, जो शब्द गुरू दे मुख दे विच्चों निकले होन, उसनु गुर्मुखी कहा ग आते उसनों होर विस्तरित रूप दिता, ठीक है, आते इस तरह गुर्मुखी स्क्रिप्ट श्रीगुरु अंगर्देव जी ने दिती, आते इस स्क्रिप्ट नों बाद देविच, इस लिपी नों बाद देविच, सिख तरम देविच बहुत सारियां रचनावा रचन दे रचनावा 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 रचन जी ने पाई बाला जी तोई कठे किते अते ओना दी पहली बायोग्राफी लिखी जिसनु की पाई बाले वाली जनम साखी किया जानदा है ता इस तो बाद आपकर दे हां कि पंद्रासो बवंजा इस वीदे वीचे खडूर साहिब विखे ही उजोती जोत समाजान दे हन अते जोती जोत समाजान तो पहला शिरी गुरु अमर्दास जी नुगत्दी दा वारिस थाप दे हन आप जी दे कंटेंप्रेरी रूलर सान हुमायू अते शेर्शा सूरी राइट ता नेक्स्ट है गुरु अमर्दास जी गुरु अमर्दास जी दा जनम 1489 इसवी दे विच अमर बावली जो कि बाद दे विच सिखान दा एक मतलब तार्मिक स्थीरत स्थान बने राइट अते शिरी गुरु अमर्दास जी ने सिखान दी जनम व्या अते मौत दे लई जो सेरेमनीस कितियां जान जो कि सेरेमनीस कितियां जान ओहो शिरी गुरु अमर्दास जी ने दसिया आप जी ने चाली सत्रा वाले एक मंतर दा जो है मंतर दी रचना किती सी जिस दा नाम सी अनन्दू ठीके आप जी ने चाली सत्रा वाले एक मंतर दा मंतर दी रचना किती सी अनन्दू दी जिसनू की मतलब सिखा दे व्या दे टाइम ते आज जबी उचारया जान्दा है जो सि इस्तो बाद, जो शिरीगुरु जी दे सकसेसर सन, शिरीगुरु रामदास जी, उन्हनने चार सत्राइं वाले मंतर दी, हिरुच ना किती सी, जिसनो लामा किहा जानदा है, राइट? तरविफर सी याद रग सक देयों. इस तो बाद है कि श्रीगुरू अमर्दास जी ने श्रीगुरू नानक देव जी दवरा शुरू किती गई लंगर प्रथानु हो उननाने होर अगे वदाया अते श्रीगुरू अमर्दास जी केंदे सन की पंगट मस्ट प्रसीड संगत मतलब जो वी शर्दालू श्री गुरु जी नू मिलन दी इच्छा रखदा होएगा, जो वी श्री गुरु जी नू मिलन आवेगा, उस तुं सबतो पहला पंगत दे विच बैठके जो है लंगर छकना पवेगा, ता जो उस दे मन दे विच्चों उच नीच दी पावना खतम ह ता इस तो बाद है कि बादशा अकबर जदो श्री गुरु जी नू मिलन आउंदा है, ता उसने भी पंगत दे विच बैठके पहला लंगर छक्या सी, ता बादशा अकबर लंगर दे ना ते जो है जगीर लगवाना चौंदा सी, पर श्री गुरु अमर्दास जी बहत ही प जड़ा है, बीपान नी जी दे नाम ते, ता श्री गुरु अमर्दास जी ने मंजे सिस्टम शुरू किता सी, मंजे सिस्टम की सी, श्री गुरु जी दे जो डिसाइपल हुन दे सान, उन्हान वक वक टेरिटरी इस दितियां जान दियां सान, आते हर एक डिसाइपल ने श्रदालुआ द्वारा, ओफरिंग जी दे जान दियां सान, श्री गुरु जी दे नाम ते, उसनों इकठा करना हुन दा सी, ता इस तरह श्री गुरु अमर्दास जी ने बाई मंजियां जो हन इस्टैबलिश किती हैं, ता है याद रखना है, बाई मंजियां श्री पोथियां प्रिपेर किती हैं सान, दो पोथियां मतलब बानी जो है, दो वॉल्यूम्स आप जी ने प्रिपेर किती हैं सान, जिस दे बीच श्री गुरु नानक देव जी दी बानी, श्री गुरु अंगद देव जी दी बानी, आते श्री गुरु जी आपनी बानी, आते आप जी ने अपनी एक डिसाइपल पाई जेठा जी नू गदीदा वारिस थापया। ठीक है पाई जेठा जी जिन्ना देनाल की शिरिगुर उमर्दास जी अपनी पुतरी बीबीपानी व्यावी कर रहेंदेया, मतलब उनना दे जो है son-in-law बन जान दे है पाई जेठा जी ता उनना नु जो है गद्धी दा वारिस थाप दे हन ता नाउ विल स्टड़ी गुरु रामदास जी जी ना दा नाम पाई जेठा वी सी श्रीगुरु अमरदास जी जान दे सन की उनना दे सारे disciples से विच्चों सब्तों वद जो ग्यान है श्रीगुरु नानक देव जी ना टीचिंग्स दा ओहो श्रीगुरु रामदास जी नुसी पाई जेठा जी नुसी ते उना दे उच्चे चरित्तर नू वेखते हुए ही यहो गदी दा वारिस जो यह उना नू थाप दे हन अथी आपनी पुत्री दा व्यावी उना देनाल कर दिन दे हन ता श्रीगूरू रामदास्टी दा जनम जो है 1524 दे विच़ चुना मंडी लहौर विखह हुए है ठीके आप जी दे पत्नी विपानी ठीके आप जी ने मसंद सिस्टम शुरू किता सी मसंधान दा की काम सी, ओ ही जो मंजी सिस्टम दे विच जी मसंधान दा काम सी की अपने इलाक्य दे विच जो है श्री गूरू नानक देव जी दिया टीचिंग्ज दा परचार करना, टीचिंग्ज नो स्प्रेड करना आते जो भी offerings उस territory दे विच श्री गुरु जी दे नाम ते कितिया जान दिया हन उनना नू collect करना राइट ता श्री गुरु रामदास जी ने बादशा अकबर ने जो बीबी पान नी दे नाम ते जो जमीन लगवाई सी ओथे जो है श्री गुरु रामदास जी एक तलाब तलाब करना जी बादसर जी नाम ताइटा ज़या जानदा है जो कि जी दा नाम रामदास पूर प्याजंदा है ते बाद दे विच अनू गुरु का चक बे नाम ते जा किन से जीन हिए मश्चूर ही गुरु का ज़रु इपाद दे जान पृविचिए अमृत सिर रइट न अमरित सर दा नाम किस तरह ब्या, sorry. मुगल बाद्शा आप जिदे नाम टाइम थे, obviously, अकबर, बाद्शा अकबर, ठीके, एथे गुर्द्वारा, गुरियाई अस्थान, एथे ही श्री गुरु रामदास जी नूँ जो है, गुरु गद्दी द वारिस थापया गया, इस गुरु द्वारे देविच, ठीके, अग रचना किती सी, 688 मंतर जो है आप जी ने रचेसन, अते सब तो इंपोर्टेंट कंपोजिशन सी, लामा, जो कि अपा पहलना भी करके आए हाँ, ठीके, चार सत्रा वालियां, लामा जो श्री गुरु रामदास जी ने रचियासन, जो कि व्यादे टाइम ते जिना दा उचा जोच समाज आंदे हन, अते उस तो पहला आप जी ने अपने सब तो छोटे पुतर अरजन नू जो है गद्दी दा वारिस थाप दे हन, तो नाव वी कम तो पंजमे गुरु शिरी गुरु अरजन देव जी, ठीके, मुगलान दे खिलाफ खडे होन वाले अते जो है अपने तरम दी रक्ष्या देवास थे, पहले गुरु साहिबान जो शहीदी दिन दे हन, शिरी गुरु अरजन देव जी, राइट अपंदरा सो त्रेटी स्वीदेवीच गोईंदवाल साहिब विखे आप जी दा जनम होया सी, अते आप जी ने अमरित सर विखे, हरिमंदर साहिब दे याद रखने है कि हरिमंदर साहिब दे जो सोने दियां, प्लेट्स लगियां होयां, महाराजा रण्जीत सिंग अते उन्ना दी मदर इन लौ सदा कॉर ने गितियां सन, सदा कॉर ने डोनेट कितियां सन, ता मुसलिम सूफी सेंट मिया मीर नो शिरी गुरु अरजन जी बुलोंदे हन, हरिमंदर साहिब दी जो है, नी बत्थर रखन वासते, शिरी गुरु अरजन देव जी नी आदिगरंथ दी संकलित किता सी, आदिगरंथ नो मतलब किये कंपोज किता सी, ठीक है, आदिगरंथ दे विच पहले चार गुरुआं दी बानी, शिरी गुरु पाइगुरु दास जी, शिरी गुरु अरजन देव जी दे मुख, मिश्नरी सं, ठीक है, तपाइगुरु दास जी ने ही आदिगरंथ नो कंपलीट किता सी, आदिगरंथ नो मतलब शिरी गुरु अरजन देव जी दे कहे अनुसार, उसनो कंपलीट किता, ठीक है, आते 1604 इस्वी देविच, इसनो हरिमंदर साहेब देविच, स्थापित किता आदिगरंथ नो, ठीक है, एंड बाबा बुद्धा जी जो हन पहले गरंथी बन दे हन, रैट ता 1604 इस्वी देविच, याद रखना है, तरन तारन जो है सिटी, शिरी गुरु अरजन देव जी ने वसाई सी, एंड करतारपूर, जो कि जिलंदर डिस्ट्रिक्त ने विच ह शिरी गुरु अरजन देव जी ने एक उजड चुके पिंड रुहेला दी, उसनो मुड वसाया सी, उजड चुके पिंड रुहेला नो, अते इसनो अपने पुत्तर हरगोबिंद दे नाम ते इस दा नाम रख्या, हरगोबिंद पूर, रैट? ता शिरी गुरु अरजन है दस्वा प्लस अद ठीक है मतलब दस्वा जो हिस्सा अपनी जो आमदन दे विच्छों दस्वा हिस्सा शिरी गुरुजी दे नाम ते डोनेट करना हुंदा सी ठीक है सिखानों है कहा गया कि अपनी आमदन दा जो टेंथ पार्ट है ओ शिरी गुरुजी दे नाम ते तरम दे टाइम ते अकबर ते जहांगीर, राइट, शहीदी देन वाले पहले गुरु सहे बान सन, अकबर दे टाइम तक, सब ठीक चल रहा है सी जिस्तरा कि अपा लास्ट क्लास दे विच कीता सी, बट अकबर दा जो पुतर सी, जहांगीर, ओहो शिरी गुरु अरजन देव जी दी व उसने अपने पिता जहांगीर दे खिलाफ विदरो करता ठीक है, अते शिरी गुरु जी दीएं, ब्लेसिंग स्लें ले गया, जहांगीर जो क्रोध शी ओहोर भी पढ़क गया, उसने शिरी गुरु जी नू लाहूर विखे बुलाया, शिरी गुरु जी नू बंदी बना ल अर्जन देव जी ने पाई बुद्धा जी नू संदेश पेजिया कि उन्ना दे पुत्तर जो कि उस टाइम माइनर सन मतलब बहुत चोटी उमर दे सन ता उन्ना नू जो है गदी दा वारिस थाप्या जान्दा है शिरी गुरु हर गोबिन जी नू राइट ता आज आपा पहल पंच गुरु साहिबान बारे करांगे सो आज एन नही थेंक यू सो मच